किसान भायो नमस्कार आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सरसो फसल में लगने वाले माहो किट की बारे में सरसो में लगने वाले माहो किट बहुती महत्वपून किट है क्योंकि एगर इसका प्रकोब ज़्यादा हो तो यहां 50% फसल को नुक्सान हो जा सकता है जी हा किसान भायो इस वीडियो में हम बात करेंगे सबसे पहले सरसो में लगने वाले माहो किट का क्या पहचान है दूसरे नमबर पर हम बात करेंगे यहां किट फसल को किस तरह से नुक्सान हो जाता है और तिसरे नमबर पर हम बात करेंगे इस किट को नियंतरन करने के हमारे पास क्या-क्या उपा है और इसमें हम कौन-कौन सा किट नाशक का परोग कर सकते हैं किसान भाईयो पहले नमबर पर हम बात करेंगे माहू किट का क्या पहचान है सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि माहू कीट का अन्य नाम क्या क्या है इसको माव, तेला, चेपा, लाही तथा मावा नाम से पुकार जाता है या तो जाना जाता है तथा इसको इंगलिस में कहते हैं एफिट और इसका जो बैगानिक नाम है लिफेफिस एरिजिमी इहा कीट दिखने में हलका हरे रंका होता है अकर पत्तियों के रंका ही इहा कीट होता है तथा इसका आकार एक सेंटिमीटर का दस्वा भाग अर्थार एक एमेम ही इसका आकार होता है दिखने में बहुत ही सुष्च में होता है किसान भाई वाब हम बात करेंगे दुसरे नंबर पे और जिसमें हाँ को बताएंगे यहाँ कीट फसलों में किस तरह से नुखसान पहुचाता है सरसो का जो माहु कीट है यहाँ नौमबर महिने के अंतीम सप्ता और दिसमबर के पर्थम सप्ता के बीच में इसका परकोब दिखना सुरू जाता है जैसे जैसे आपका समय बढ़ते जाएगा इसका परकोब उसी तरह से बढ़ते जाता है खास कर जब आसमान में बादल चाहे रहे और फुहार पढ़ने लगे तथा ठंडी ठंडे हवा चले उसी समय इसका परकोब बहुत ज़्यादा होता है और यहाँ फसलों को बहुत ज़्यादा मुखसान पहुचाता है यहाँ जो कीट यहाँ दो परकार का होता है एक जो सिधा बच्चा देती है तरह दुसरा जो अंडा देती है मैदानी भागों में जो माहू है यहाँ सिधा बच्चा देती है और पहड़ी भागों में अंडा देती है मैदानवी भागों में इसका प्रकोब इसके जादा देखा आता है क्योंकि इसके सीधे बच्चा देने से इसका जो पीड़ी है एक के बाद एक बढ़ते रहता है जैसे आज अगर बच्चा दी तो यहाँ एक हफ्त में बढ़कर फिर से खुद बच्चा देना सुरू कर लेती है इस परकार एक के बाद इसका पीड़ी आने लगता है और फसलों को यहाँ लुक्सान पहुचाता है यहाँ जो कीट है यहाँ पौधे के जितने कोमाल भाग है जैसे की फूल, पत्ति, तना तथा इसके फली इस जगह पर बैटके एक जुण में यहाँ बैटता है बैटने मत क्या होता है उस जगह का रस को चूशता है इस परकार रस चूजने के बाद क्या होता है कि पतिया या इसके कोमल तने सूख कर धिरी धिरी पीला पढ़ने लगती है और जिससे पौधे मर जाते हैं एफीट के आकरवन से एक नुकसान और होता है कि यहां मधू का सुराव करता है जिसमें की बलेक फंगस का एटेक होता है और जो फसलों को नुकसान पोच जाता है सरसो फसल का जो माहू कीट है इसका और चीटी का इसका बहुत एक घंश संबन है इस फसल में इसमें यहां होता है कि जो माहू है वहां फसलों में रस चूस कर मधू स्राव करता है और जो चीटी है उस मधू को खाने के लिए उस जगा पर आता है इन दोनों का इसमें यहाँ फाइदा होता है कि चीटी को मदूद मिल जाता है खाने के लिए और माहू का जो सत्रू कीट है वहाँ जब माहू कीट को खाने आता है तो उस जगाँ पर चीटी देखके वहाँ भाग जाता है इससे यहाँ माहू को अपने सत्रू कीट से सुरच् इसान भाईयों अब हम बात करेंगे सरसो फसल को माहू कीट से हम कैसे बचा सकते हैं तथा इसका क्या उपाय है इसमें हम सबसे फिल आपको बताएंगे सरसो फसल का हम बुआई कब करें जैसे कि मैं वीडियो में बता चुका हूँ कि इसका प्रकोब बहुत ज्यादा फरवरी महिना में देखा आता है इसलिए आप जहां तक संभा हो 15 अक्टूबर और नॉमबर के परथम सकता के बीच में ही सरसो का बुआई कर लिए इससे हैं होगा कि जब फरवरी महिन आएगा उस समय क्या होगा सरसो परिप्रक हो चुका होगा उसका जो तना है पत्ती है वो क्या होगा मजबूत हो जाएगी जिससे कि माहू आसानी से प्रकोब नहीं कर पाएगा दुसरे नंबह पर हम बताएंगे कि आप जो सरसो खेत है उसके आसपास पीले कलर का इस्टिक जो कि आपको मार्केट में दुकान में मिल जाएगा या तो आप घर में भी बना सकते हैं पीले कलर के कागाज में आप गोन लगा दीजिए और खेत में उसको एक दू जगा पर और वहां चिपक जाएगा और मर जाएगा अब हम बात करेंगे राशानिक विदी जिसमें कि हम कुछ महत्वपून कितनाशक के बारे में बताएंगे जिसका उपयोकर अब सरसो के माहू किट का नियंतरन कर शकते हैं क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूं माहू एक चुसक क इसलिए हम इसमें सिस्टमिक इंसेक्टि सैट का पर्योग करेंगे इसके लिए पर्मुक तीन सिस्टमिक ऐसे दवा कर सिस्टमिक इंसेक्टि सैट का नाम बताऊंगा जिसका पर्योग कर आप माहू किट कर नियंतरन कर शकते हैं जिसमें पहला दवा है इमीडा कुलोपीरीट 17.98% SL इसे 20 सेमेल परती टंकी हिसाब से पानी में घोल कर स्प्रे करना है यहां दवा बाजार में कॉनफीडोर, मीडा, इमीडा सोल, इमीडा पलस, रिक मीडा आदी नाम से मिल जाएगा दूसरे नमबर पे जो दवा है थाइमेथोकसेम 25% WG इसे 6 ग्राम परती टंकी हिसाब से पानी में घोल कर स्प्रे करना है यहां दवा बाजार में एक्टरा, एरेबा, ओटारा, थाइमेकसा नाम से मिल जाएगा तिसरे नमबर पे जो दवा है फिप्रोनिल 80% WG इसे 4 ग्राम परती टंकी हिसाब से पानी में घोल कर एस्प्रे करना है यहां दवा बाजार में जम, हुटर, जमबो, डिफेंड, फिप्टोरा 80 इत्यादी नाम से मिल जाएगा किसान भाईयो, इन तीनों दवाव में से आप जो भी दवा बाजार में उपलब्द हो, किसी एक दवा को लेकर सरसो फसल में माहो के लिए स्प्रे कर शकते हैं इससे आपको असार कारा परनाम मिलेगा